नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर जिसका नाम है Parikshita Academy. और आज हम बात करने वाले हैं केमिस्ट्री अर्थात रसायन शास्त्र के एक टॉपिक पदार्थ एवं उसकी प्रकृति के बारे में। बहुत ही बेसिक टॉपिक है और केमिस्ट्री के ऊपर ये हमारा फर्स्ट लेक्चर है। क्यों है इम्पोर्टेंट? तो यूपीएससी का एग्ज़ाम होता है या सिविल सर्विसेज स्टेट लेवल पे एमपीपीएससी की बात करें या व्यापम के किसी भी एग्ज़ाम की बात करें, केमिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वहाँ यह वाला जो टॉपिक है बेसिक होता है। आप सभी को हमें जानना चाहिए पदार्थ और क्या होता है। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहेंगे दोस्तों कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल को करना है सब्सक्राइब, और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो आपको लाइक और शेयर ज़रूर करना है। तो आइए और आगे हम बात करते हैं पदार्थ एवं उसकी प्रकृति के बारे में। पदार्थ क्या होता है, लेकिन उसके पहले हम रसायन शास्त्र का आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन देना चाहेंगे। जब हम रसायन शास्त्र या केमिस्ट्री पढ़ते हैं तो ये क्या होता है? तो ये विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत पदार्थों के गुणों, अब पदार्थ क्या होता है जस्ट हम इसके बाद आपको समझाएंगे, जिसको कि इंग्लिश में matter कहते हैं, राइट। तो पदार्थों के गुण, संगठन, संरचना तथा उनमें होने वाले जो परिवर्तन होते हैं उसका जो अध्ययन जिस शाखा में किया जाता है उसे कहा जाता है केमिस्ट्री यानी कि रसायन शास्त्र। ठीक है, पदार्थों के गुण, संगठन, संरचना तथा उनमें होने वाले परिवर्तनों का अध्ययन। अगर हम बात करें केमिस्ट्री की तो इसकी जो उत्पत्ति है मिस्र जो देश है वहाँ से हुई है, क्योंकि मिस्र भाषा में जो की शब्द है कीमिया से इसकी केमिस्ट्री की जो है उत्पत्ति हुई है। ठीक है, जिसका अर्थ होता है काला रंग या काली मिट्टी। इसीलिए हमारे इस वीडियो का जो थंबनेल है उसमें हमने रसायन शास्त्र को ब्लैक वाले जो उसका बैकग्राउंड होता है उससे आपको शो किया है, जिससे आपको वो चीज़ें समझ में आए कि केमिस्ट्री शब्द जो है कीमिया से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है काला रंग या काली मिट्टी। और मिस्र के लोग काली मिट्टी को केमी कहते थे और रसायन विज्ञान के अध्ययन को केमिटेकिंग कहा जाता था। फिर आगे चलकर इसे ही केमिस्ट्री का रूप इसने ले लिया, अर्थात रसायन शास्त्र का। अगर हम बात करें फादर ऑफ केमिस्ट्री की तो वो है जेबर, लेकिन फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री की अगर हम बात करें तो वो है लेवोजियर। ठीक है, बेसिकली यही दिया जाता है और मैक्सिमम यही एग्जाम में पूछा जाता है फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री कौन है, तो वो है लेवोजियर। लेवोजियर की हम अगर बात करें तो ये फ्रांस के एक वैज्ञानिक थे और सर्वप्रथम इन्होंने ही बताया था कि जो हवा होती है उसमें नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होती है, अर्थात हवा जो होती है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बनी होती है या उसका कंपोजिशन होता है। और अगर हम बात करें तो पदार्थ की सर्वप्रथम अवधारणा भी इन्होंने ही रखी थी और इन्होंने ही सिद्ध किया था। हाइड्रोजन, और अगर हम आपको इनके बारे में बताएं तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का नामकरण भी किसने किया था? लेवोजियर ने किया था। और लेवोजियर ने ही बताया था कि ज्वलन की भूमिका में ऑक्सीजन की महत्ता इन्होंने बताई थी। आप लोग जब छोटी क्लास में होंगे तो आपने प्रयोग सुना होगा या पढ़ा होगा कि एक कैंडल है, हमने इसको जला दिया, ठीक है, और हमने इसे बाद में एक ग्लास, कांच के ग्लास से इस प्रकार से ढक दिया, तो कुछ समय में क्या होती है, कैंडल जो होती है ये बुझ जाती है, ठीक है। ये कैंडल क्या होती है, ये कैंडल हो जाती है, बुझ जाती है पूरी तरीके से। क्यों बुझ जाती है? क्योंकि इसके अंदर जो ऑक्सीजन है वो हो जाती है ख़त्म। तो हमें इस प्रयोग से ये समझ में आता है कि ऑक्सीजन की ज्वलन में काफ़ी इम्पोर्टेंट भूमिका होती है। तो ये सबसे पहले किसने बताया था? तो ये लेवोजियर ने बताया था, इसलिए हमें इनका नाम याद रखना है। और लेवोजियर की अगर हम बात करें तो इन्होंने द्रव्यमान संरक्षण का नियम भी दिया था। आगे की क्लास में हम पढ़ेंगे द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या होता है। द्रव्यमान संरक्षण का नियम दिया था, या हम कहें कि द्रव्य की अविनाशिता का नियम दिया था। ये द्रव्य है, द्रव्य, ठीक है, इसको भी matter ही कहते हैं, द्रव लिक्विड वाला नहीं है। द्रव्य की अविनाशिता का नियम दिया था, अर्थात द्रव्य को यानी कि पदार्थ को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है, केवल उसको एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, ये इन्होंने बताया था, ठीक है। तो लेवोजियर के बारे में इतना ही, ठीक है। तो याद रखिएगा, फ्रांस के वैज्ञानिक थे, गणितज्ञ भी थे, खगोलिकी भी थे, बॉटनिस्ट भी थे और केमिस्ट जो है केमिस्ट्री में भी इनको अच्छा खासा नॉलेज था। तो हमने फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री के बारे में एक जानकारी हासिल कर ली। चलिए, तो ये केमिस्ट्री के बारे में इतना इंट्रोडक्शन काफ़ी है। और अब हम बात करते हैं पदार्थ के बारे में। पदार्थ यानी कि matter. अब आपको एक बात कहना चाहेंगे कि जब भी आप फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायोलॉजी पढ़ रहे हो, चाहे वो बॉटनी हो और जूलॉजी हो, आपको हर एक जो हिंदी वाला वर्ड है उसका इंग्लिश नेम भी पता होना चाहिए। या कहे कि आप इंग्लिश नाम ही याद रखिए, हिंदी को प्रायोरिटी थोड़ा कम दीजिए, क्योंकि हिंदी में और भी कई नाम होते हैं जो हमें कंफ्यूज करते हैं, ठीक है। तो हमें दोनों नाम, वैसे आइडियली अगर हम बात करें तो हमें जो है दोनों नाम पता होने चाहिए। तो हम पदार्थ यानी कि matter की बात कर रहे हैं, उसकी प्रकृति की बात कर रहे हैं, तो हम जानते हैं पदार्थ। अब देखते हैं हम कि पदार्थ या matter क्या होता है।
तो वे वस्तुएं जो स्थान घेरती हैं, घेरती हैं नहीं घेरती हैं, वे वस्तुएं जो स्थान घेरती है तथा जिनमें द्रव्यमान होता है, ठीक है, वे सब क्या कहलाती है? पदार्थ कहलाती है। अर्थात हमारे ब्रह्मांड के आसपास या हमारी पृथ्वी पर जितनी भी सारी वस्तुएं हैं, चाहे वो ठोस अवस्था में हो, द्रव अवस्था में हो, गैस अवस्था में हो, क्योंकि हमको पता है हमारे आसपास जो वायुमंडल है वो दिखाई नहीं देता, तो क्या हो गया, वो भी स्थान तो घेरता है, उसका भी पर्टिकुलर कुछ मास है, द्रव्यमान है, नाइट्रोजन गैस है लेकिन इसका कुछ मास है। तो ऐसी हर एक वस्तुएं जो स्थान घेरती हैं तथा जिनमें द्रव्यमान निहित होता है वो क्या कहलाती हैं? तो वो कहलाती है पदार्थ, यानी कि matter कहलाती हैं। जो चरक है, हमें पता है चरक एक महान भारत के वैज्ञानिक रहे हैं प्राचीन काल में। तो चरक ने पदार्थों के वर्गीकरण को जड़ चेतन के रूप में वर्गीकृत किया था और हमारा ब्रह्मांड जो है द्रव्य और ऊर्जा का संगम है, अर्थात इसी से मिलकर ही बना हुआ है। ठीक है, अब ये द्रव्य एक वर्ड है हिंदी में, वो पदार्थ के रिस्पेक्ट में यूज़ किया जा सकता है। ठीक है, दोनों का नाम एक ही इंग्लिश में matter, इसलिए हमने आपको इंग्लिश का कहा था। तो इसी का ही संगम है। अगर हम बात करें, भारत के महान ऋषि थे कणाद, इन्होंने भी कहा था कि सभी पदार्थ जो होते हैं अत्यंत सूक्ष्म कणों से बने होते हैं, जिनको आज की पहले इन्होंने कण कण कहा था, लेकिन आज की तारीख में इसे क्या कहा जाता है? परमाणु कहा जाता है, अर्थात एटम कहा जाता है। तो ये पदार्थ की बेसिक चीज़ें थी। आइए और अब हम इसके गुण देख लेते हैं। तो पदार्थ के जो कण होते हैं वो सूक्ष्म कणों से मिलकर बने होते हैं। जब हम MPPSC का मेंस की आंसर राइटिंग करेंगे, जो कि पेपर थर्ड के यूनिट सेकेंड में वर्गीकृत है, तब आपको ये पॉइंट वहाँ पर हेल्प करेंगे। तो पदार्थ के कण जो होते हैं सूक्ष्म कणों से मिलकर बने होते हैं। पदार्थों के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। पदार्थ के कण निरंतर गतिशील रहते हैं और एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, अर्थात जो भी पदार्थ होता है उनमें हमेशा कुछ किसी न किसी प्रकार का आकर्षण बल कार्य करता है, हो सकता है वो मजबूत हो या दुर्बल हो। तो ये पदार्थों के गुण थे। अब हम बात करते हैं पदार्थों के वर्गीकरण के बारे में, क्लासिफिकेशन ऑफ matter. तो पदार्थों को दो प्रकार से वर्गीकृत किया जाता है, एक होता है भौतिक वर्गीकरण और एक होता है रासायनिक वर्गीकरण। ठीक है, दो प्रकार से वर्गीकृत किया गया है, भौतिक वर्गीकरण और रासायनिक वर्गीकरण। तो आज के हमारे इस वीडियो में हम केवल भौतिक वर्गीकरण की ही बात करेंगे, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए रासायनिक वर्गीकरण को हम जो है लेक्चर सेकंड में लेकर आएंगे। तो आज के हमारे लेक्चर में केवल हम बात करेंगे किसकी, पदार्थों के भौतिक वर्गीकरण के बारे में। तो आइए और बात करते हैं। तो हम मोटे तौर पे आपको पदार्थों का वर्गीकरण बता देते हैं किस प्रकार से किया गया है। तो पदार्थों को दो प्रकार से वर्गीकृत किया गया है।
आ, एक सेकेंड, कौन कौन से दो भागों में? भौतिक वर्गीकरण से और रासायनिक वर्गीकरण से। अगर हम भौतिक वर्गीकरण की बात करें तो पदार्थों के पांच कैटेगरी डिवाइड है, अर्थात इनको पांच भागों में डिवाइड किया है। हम यह कहें कि इनकी पांच अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। ठीक है, तो पदार्थ जो होता है पांच अवस्थाओं में पाया जाता है। कौन कौन सी हो सकता है? ठोस, द्रव, गैस और प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। अगर हम बात करें रासायनिक वर्गीकरण की, तो रासायनिक वर्गीकरण की अगर हम बात करें तो पदार्थ जो होता है दो पदार्थों का बना होता है, शुद्ध पदार्थ और मिश्रण। तो जो शुद्ध पदार्थ होते हैं ये एक ही प्रकार के, समान प्रकार के तत्वों से मिलकर बने होते हैं, इसलिए इनको शुद्ध पदार्थ कहते हैं। और ये दो या दो से अधिक जो होते हैं समान या असमान तत्वों से मिलकर बने होते हैं। और शुद्ध पदार्थ भी दो प्रकार के होते हैं, तत्व और यौगिक। तो हमें सभी को बहुत अच्छे से समझना है और अच्छे से याद रखना है। क्वेश्चंस कैसे भी बन सकते हैं, कैसे भी पूछे जा सकते हैं। तो आज के हमारे इस वीडियो में हम केवल इतनी ही बात करेंगे, बाकी के ये जो पॉइंट है हम कल डिस्कस करेंगे। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और हम सबसे पहले बात करते हैं सॉलिड, लिक्विड और गैस की। तो सॉलिड, लिक्विड और गैस को देखकर आप बहुत हद तक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या है। ये जो सर्कल में है ये जो है सॉलिड के पार्टिकल से छोटे-छोटे कण हैं। तो ये क्या कर रहे हैं, आपस में एक दूसरे से मजबूती से जुड़े हुए हैं, क्योंकि इनमें मजबूत आकर्षण है जिसके कारण इनका आकार निश्चित है और साथ में इनका आयतन भी क्या है, निश्चित है। इसी प्रकार जब इनमें जब आकर्षण बल जो होते हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं कंपैरेटिवली सॉलिड, तो इनमें जो आकार होते हैं वो अनिश्चित हो जाते हैं, थोड़ा सा बिखर जाते हैं, लेकिन पास-पास ही रहते हैं। ठीक है, तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं लिक्विड। और जब यही कण दूर दूर हो जाते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं, हम इसे कहते हैं गैस अवस्था। तो बिल्कुल हमें इन्हीं सब चीज़ों को समझना है। और इसके बाद जो चौथी अवस्था है वो है प्लाज्मा अवस्था, जिसके बारे में हमें देखना है। तो प्लाज्मा में जो ये वाली अवस्था है ये आयनित अवस्था है। जिस प्रकार किसी भी वस्तु को बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर अगर गर्म करेंगे बहुत ज़्यादा, तो हमें पता है इलेक्ट्रॉन जो है बाहर निकलने लग जाते हैं, अर्थात वो आयन फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। और भी उसके आगे वाली जो कंडीशन है, तो ये जो है प्लाज्मा अवस्था के बारे में है। अब हमें इसी के बारे में पढ़ना है। तो इसी क्रम में सबसे पहले हम देखते हैं ठोस यानी कि सॉलिड के बारे में। क्या होता है सॉलिड, इसके बारे में हम बात करेंगे, इसकी पर्टिकुलर क्या डेफिनेशन होती है और हमें आंसर राइटिंग में किस तरीके से इनका उपयोग करना है।
तो पदार्थ की वह भौतिक अवस्था जिसका आयतन तथा आकार निश्चित होता है, वो क्या कहलाते हैं? ठोस कहलाते हैं। ठोस में अणु जो होते हैं आपस में दृढ़ता से बंधे होते हैं, हमने किस डायग्राम में देखा है इसको, और दृढ़ता से बंधे होते हैं इसका अर्थ ये है कि इनमें प्रबल आंतरिक आणविक आकर्षण बल पाए जाते हैं। ठोसों की जो गतिज ऊर्जा होती है न्यूनतम होती है, ठीक है। गतिज ऊर्जा किसी भी वस्तु को गति अवस्था के दौरान जो ऊर्जा होती है उसे गतिज ऊर्जा कहते हैं। तो हमें पता है कि जब इनमें अंतराण्विक आकर्षण बल मजबूत हैं, दृढ़ता से जुड़े हुए हैं, तो ये फ्रीली मूवमेंट नहीं कर सकते हैं। इसीलिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि इनकी गतिज ऊर्जा जो होती है वो न्यूनतम होती है। ठोस असंपीड्य होते हैं। असंपीड्य का मतलब है कि ठोसों को दबाकर हम उसके आकार को परिवर्तित नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि रबर है, हम उसको दबाएंगे तो उसका साइज़ थोड़ा सा फैल जाएगा, स्क्रैच हो जाता है, लेकिन ये असंपीड्य होते हैं, ठीक है। हालांकि जो रबर है वो भी ठोस फॉर्म में ही होता है, लेकिन जैसे लकड़ी की हम बात करें आ, या और भी किसी धातु की हम बात करें तो ये असंपीड्य होते हैं। ठोसों में बहने की प्रवृत्ति नहीं होती, जिस प्रकार से लिक्विड फ्लो करता है उस प्रकार से ठोस फ्लो नहीं करते। अर्थात यहाँ पर एक लकड़ी का हमने बॉक्स या टुकड़ा रखा हुआ है तो फ्लो नहीं करेगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं तो ठोसों के जो अणु होते हैं वो क्रिस्टल जालक का निर्माण करते हैं। ठोस क्या होते हैं? क्रिस्टल जालक का निर्माण करते हैं। एक बार इस पॉइंट को और बताना चाहेंगे, ठोस असंपीड्य होने का मतलब क्या होता है कि माना कि कोई ठोस है और वो इस प्रकार से अणुओं से मिलकर बना हुआ है, तो इनके ये क्या है, मजबूत आकर्षण से एक दूसरे से बंधे हुए हैं, जुड़े हुए हैं, और इनके बीच में जो ये गैप है इसको हम कहते हैं आ, स्पेस कहते हैं, ठीक है, रिक्त स्थान या अंतराकाशी स्थान कहते हैं। तो इन स्थानों अगर हम इसको प्रेस करेंगे पार्टिकल्स, तो क्योंकि इतना स्थान नहीं है कि दब जाए, तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि जो ठोस होते हैं वो असंपीड्य होते हैं। अब बिल्कुल इसी के आधार पर द्रव की भी हम डेफिनेशन दे सकते हैं और इसी पर हम गैस की भी डेफिनेशन दे सकते हैं। तो द्रव क्या होता है? तो पदार्थ की वह भौतिक अवस्था जिसका आयतन तो निश्चित होता है लेकिन आकार अनिश्चित होता है, वो क्या कहलाते हैं? द्रव कहलाते हैं। हमें पता है द्रव का कोई आकार नहीं होता। अगर हम किसी पर्टिकुलर द्रव को इस कंटेनर में भरे तो वो उसका शेप ले लेगा। अगर हम इस प्रकार से किसी लॉन्ग फ्लास्क में सेम इसी लिक्विड को फ्लो करेंगे तो इस प्रकार का शेप ले लेगा, अर्थात इसका आकार जो होता है अनिश्चित होता है।
और इनके जो अणु होते हैं आपस में ढीले बंधे होते हैं, ठीक है। इनके अणु क्या होते हैं, आपस में ढीले बंधे होते हैं, इसलिए इन्हें कठोर नहीं होते। और इनमें जो आकर्षण बल होता है वो दुर्बल आणविक आकर्षण बल पाया जाता है, जिसके कारण क्या है, इनका आकार निश्चित नहीं होता। अगर हम बात करें तो क्रिस्टल जालक का निर्माण नहीं करते हैं। हमने देखा है था आपको डायग्राम में कि दुर्बल आणविक आकर्षण के कारण ये इस प्रकार से रहते हैं। इनकी गतिज ऊर्जा ठोसों से अधिक होती है, लेकिन द्रवों से कम होती है, ठीक है। द्रवों में बहाव का गुण पाया जाता है, ठोसों में बहाव का गुण नहीं पाया जा रहा था, लेकिन द्रवों में पाया जाता है। और द्रवों में संपीड्यता का गुण भी होता है, लेकिन ठोसों से अधिक होता है और गैसों से कम पाया जाता है। क्योंकि जब दुर्बल आकर्षण बल होता है द्रवों के बीच में, तो इनके बीच में कुछ रिक्त स्थान होते हैं, जब हम इसको दबाते हैं तो ये फील हो जाते हैं, अर्थात ये थोड़े से संपीड्य हो सकते हैं। किसके कंपेयर में, ठोसों के कंपेयर में, लेकिन गैसों के कंपेयर में इनमें संपीड्यता का गुण जो होता है कम होता है। अगर अब हम बात करते हैं गैस की पदार्थ की तीसरी अवस्था है, तो बिल्कुल इसी के आधार पर हम इसका डेफिनेशन बना सकते हैं कि पदार्थ की वह भौतिक अवस्था जिसका आयतन और आकार दोनों अनिश्चित होते हैं, वो क्या कहलाते हैं, गैस कहलाते हैं। और गैसों में अगर हम बात करें तो अणु जो होते हैं काफ़ी दूर दूर स्थित होते हैं, ठीक है। गैसों में क्या होते हैं, अणु जो होते हैं काफ़ी दूर दूर स्थित होते हैं और दुर्बल आणविक आकर्षण बल होता है, बहुत ज़्यादा दुर्बल होता है। और, और इनकी जो स्थिति होती है गतिशील होती है, इसलिए क्रिस्टल जालक का निर्माण नहीं करते हैं और गतिज ऊर्जा इनकी सर्वाधिक होती है। हो सकता है पूछ लिया जाए आपकी ठोस द्रव गैस में किसकी गतिज ऊर्जा सर्वाधिक है, तो किसकी सर्वाधिक है, गैसों की सर्वाधिक होती है। और गैस इनमें संपीड्यता का गुण जो होता है सर्वाधिक होता है, क्योंकि हमने देखा है कि ये कोई फ्लास्क है और इसमें जो है गैस के अणु है काफ़ी दूर दूर है। अगर हम इसको प्रेस करेंगे, दब दाब इस पर डालेंगे पिस्टन की सहायता से, तो ये क्या होगा, अणु पास पास आ, आने की आ जाएंगे, अर्थात इनमें संपीड्यता का गुण सर्वाधिक होता है ठोस और द्रवों की तुलना में। और इनमें फैलने का गुण भी होता है, अर्थात इनमें बहने की प्रवृत्ति भी होती है और हम कहें कि इसमें विसरण होता है, ठीक है, विसरण का गुण पाया जाता है। जैसे कि हमने एक जगह पर जो है एक अगरबत्ती लगाई, ठीक है, जल रही है, इसके धुआं उठ रहा है, तो ये धीरे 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 क्या होता है, फैल जाता है, इसको हम विसरण कहते हैं। तो ये वाला गुण भी जो होता है गैसों में पाया जाता है, ठीक है। तो I think ठोस द्रव गैस को मैं बहुत अच्छे से आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। अब हम बात करते हैं पदार्थ की चौथी अवस्था की, जिसको बोलते हैं प्लाज्मा। क्या होता है प्लाज्मा, तो हम देखते हैं। अगर हम प्लाज्मा की बात करें तो यह उच्च ताप पर गैसों के परमाणु की आयनित अवस्था है। यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि ये किसी भी गैस के परमाणु की आयनित अवस्था है और प्लाज्मा में जो आयन होते हैं स्वतंत्र गमन क्षमता रखते हैं, इसीलिए विद्युत के क्या होते हैं, सुचालक होते हैं। अगर हम बात करें प्लाज्मा के नामकरण की, तो इरविंग लैंगम्यूमर ने प्लाज्मा का नामकरण किया था और सूर्य भी एक गर्म प्लाज्मा का उदाहरण है। जो हमारा सूर्य है वो भी क्या है, एक गर्म प्लाज्मा का का उदाहरण है, जिसके भीतर ten to the power seven kelvin का जो होता है टेम्परेचर होता है, समझ सकते हैं कितना ज़्यादा टेम्परेचर है, तो इसके जो भी होते हैं अणु आयनित अवस्था में होते हैं। और अगर हम इसके बारे में और बात करें तो प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान गुजरात के गांधीनगर में स्थित है, ये हमें याद रखना है, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान गुजरात के गांधीनगर में। और टोकामैक उपकरण की सहायता से जो पदार्थ की चौथी अवस्था होती है प्लाज्मा, इसको रोककर इसके आकार को निश्चित किया जा सकता है। अब क्योंकि आयनित अवस्था है तो हमें पता है आयन है तो दूर दूर होंगे, क्योंकि गैस फॉर्म में जब उसको ज़्यादा टेम्परेचर दे रहे हैं तो पदार्थ के अणु जो होते हैं दूर दूर हो जाते हैं, क्योंकि हमने पढ़ा है कि गैसों की गतिज ऊर्जा जो होती है सर्वाधिक होती है। चलिए अब हम फ्लोरोसेंट ट्यूब जो है वह भी निर्वात बल्ब में प्लाज्मा होता है। अब हम बात करते हैं पदार्थ की पांचवी अवस्था की, जिसको बोलते हैं बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। अब बोस से समझ सकते हैं कि भारत के एक महान वैज्ञानिक थे सत्येंद्र नाथ बोस, ये उनके नाम पर है, और अल्बर्ट आइंस्टीन ये उनके नाम पर है। तो दोनों ने ये पदार्थ की पांचवी अवस्था की जो पहचान है, खोज कहे अगर हम उसे, तो उसमें अपना योगदान दिया था, इसीलिए पांचवी अवस्था का नाम ही रख दिया गया है बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। चलिए तो इसके बारे में हम बात करते हैं। तो पदार्थ की पांचवी अवस्था है, संयुक्त रूप से सत्येंद्र नाथ बोस एवं अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था, और इसमें गैसों को बहुत कम तापमान पर द्रवित किया जाता है। अगर आप समझ पा रहे होंगे तो प्लाज्मा में हमने देखा था कि क्या था, उच्च ताप था, और यहाँ पर जो है ताप क्या है, टेम्परेचर क्या है, बहुत ही कम है। तो कम तापमान पर गैसों को जो होता है द्रवित किया जाता है। पदार्थ की इस अवस्था में गैस को लगभग परम शून्य ताप पर, अब अगर हम परम शून्य ताप की बात करें तो वो होता है ज़ीरो केल्विन। अगर डिग्री सेल्सियस में बात करें तो माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह डिग्री सेल्सियस, और अगर फ़ारेनहाइट में बात करें तो minus four five nine point six seven degree Fahrenheit. ठीक है, इनको आपस में कन्वर्जन का एक फॉर्मूला होता है, वो हम बाद में बताएंगे आपको। तो इस वाले टेम्परेचर को हम बोलते हैं परम शून्य ताप। तो परम शून्य ताप पर गैस के समस्त परमाणु को एकत्रित हो जाते हैं और उनके मध्य कोई भी घर्षण नहीं होता। ये पदार्थ की जो है पांचवी अवस्था है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अभी इसमें खोज होना और बाकी है। चलिए तो दाब, अब हम बात करें, हमने आज भौतिक अवस्था पढ़ा, भौतिक वर्गीकरण पढ़ा पदार्थों का, तो ताप व दाब में परिवर्तन करके किसी भी पदार्थ की अवस्था को बदला जा सकता है। ठीक है, ये दो इतने इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि हमने जो पदार्थ की पांच अवस्था पढ़ा, कौन कौन सी अवस्था पढ़ा, हमने ठोस पढ़ा, द्रव यानी कि लिक्विड, ये द्रव है राइट, इसको द्रव्य से कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि द्रव्य मतलब पदार्थ यानी कि matter होता है। ठीक है, चलिए तो पदार्थ की जो पांच अवस्था है, ठोस, द्रव, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन कंडेंनसेट, ठीक है। तो हमने देखा था कि ये अगर हम ठोस को, जैसे कि हम बात करें बर्फ, आइस जो होता है ठोस फॉर्म में, जब हम इसको गर्म करें अर्थात उसको टेम्परेचर दे तो द्रव अवस्था में आ सकता है। अब उसको और अगर टेम्परेचर दे, द्रव में आया मतलब वो पानी बन गया। अब हम इसको और टेम्परेचर दे तो वो किसमें जा सकता है, गैस फॉर्म में चले गया, अर्थात वेपर वाष्प बन गया। और हम इसे बहुत बहुत ज़्यादा टेम्परेचर दे जिससे वो आयनित अवस्था में हो जाए तो प्लाज्मा अवस्था हो जाएगी। और बहुत कम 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 टेम्परेचर पर अर्थात इसकी भी इधर जाए तो बोस आइंस्टीन हो जाएगी। तो ताप एवं दाब दो ऐसे फैक्टर हैं जिससे कि किसी भी पदार्थ की अवस्था को जो है बदला जा सकता है, ये हमें याद रखना है। हालांकि लकड़ी इस अपवाद है, कुछ ऐसे एग्जाम्पल हैं जिसको हम परिवर्तित नहीं कर सकते हैं, जैसे लकड़ी, पत्थर आदि। अब जल तीनों अवस्था में रह सकता है, ये हम देख चुके हैं। अब अगर हम इसका उल्टा प्रोसेस करें कि ये गैस है, हमने अभी इसका डायग्राम देखा था कि गैस में अणु काफ़ी दूर दूर होते हैं। अगर हम इसे किसी पेस्टिन की सहायता से प्रेस करें, दबाए, अर्थात इसका ये अभी ऐसा है और बाद में इसको ऐसा कर दिया, तो इसके अणु जो है पास पास आ जाएंगे। और जब अणु ज़्यादा पास पास आ जाएंगे तो ये किस में कन्वर्ट हो रहे हैं, ये गैस फॉर्म में, ये लिक्विड में आ रहा है। और इसको प्रेस करें क्योंकि हमने पढ़ा है इसमें संपीड़ितता का गुण होता है, अणु पास पास हो गए, इसमें भी संपीड़ितता का गुण आ गया और पास हो गया तो ये सॉलिड बन गया। जैसा कि CO2 के साथ किया जाता है। CO2 हमको पता है नेचुरली गैस फॉर्म में होता है, हमारे एटमॉस्फेयर में होता है, हम रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन लेते हैं, CO2 छोड़ते हैं। जब CO2 को हम जो है इस पे दाब बढ़ाएंगे, हम प्रेशर की बात कर रहे हैं, तो क्या होगा, ये लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा और इस पे और प्रेशर को बढ़ाया जाए तो ये सॉलिड फॉर्म में भी कन्वर्ट हो जाता है और सॉलिड CO2 को कहा जाता है ड्राई आइस। ये हमें याद रखना है, ठीक है। आइस से बर्फ़ को देख के ये ना समझ जाना कि ये पानी है, जल है, H2O है। अगर ड्राई आइस आ जाए मतलब ये सॉलिड CO2 है। तो हमने आपको यहाँ पर दो फैक्टर से समझाया है कि किस प्रकार टेम्परेचर और प्रेशर को बढ़ाकर या घटाकर जो है अवस्थाओं में परिवर्तन लाया जा सकता है। तो दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में इतना ही। तो हम पहले आपको बता दें कि हमने आज क्या देखा, क्या पढ़ा। तो हमने केमिस्ट्री की जनरल डेफिनेशन देखी, फादर ऑफ केमिस्ट्री देखा, लेवोजियर जो है और उनके बारे में थोड़ी सी बातें करी। फिर हमने पदार्थ यानी कि द्रव्य, जिसको कहते हैं द्रव्य यानी कि matter के बारे में इसकी डेफिनेशन देखी। फिर बाद में हमने इसका वर्गीकरण देखा, जिसको कि दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, भौतिक वर्गीकरण और रासायनिक वर्गीकरण। और आज हमने इसके भौतिक वर्गीकरण की बात करी और भौतिक वर्गीकरण की हम बात करें तो इसके भी पांच अवस्थाएं थी, सॉलिड, लिक्विड, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन कंडेंनसेट। इनके बारे में बात करी। तो अब इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट वीडियो आएगा वो रासायनिक परिवर्तन के ऊपर आएगा, सॉरी रासायनिक वर्गीकरण के ऊपर आधारित रहेगा।
जिसमें हम शुद्ध पदार्थ की बात करेंगे, मिश्रण की बात करेंगे, तत्व और यौगिक की बात करेंगे। तो I hope आपको यदि हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। Have a nice day and thanks for watching.